Hello guys, welcome to my YouTube channel. और हमारे आज का टॉपिक है Hernia. तो आइए हम देखते हैं कि इसके अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे। इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि Hernia क्या होता है, फिर उसके बाद में हम देखेंगे कि Hernia के टाइप्स क्या क्या होते हैं, फिर उसके बाद में हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से Risk factor होते हैं इसके, फिर उसके बाद में हम देखेंगे इसके साइंस एंड सिम्टम, इसकी Etiology क्या होती है, एंड लास्ट में हम लोग देखेंगे complications. ठीक है, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं Hernia क्या होता है। A hernia is a protrusion of an organ through the containing wall. क्या होता है Hernia? क्या होता है? किसी भी ऑर्गन का क्या होता है, प्रोट्रूजन होता है थ्रू इट्स कंटेनिंग वॉल। कोई भी ऑर्गन क्या होता है जब एक्सटेंड होता है या फिर क्या होता है इंक्रीज होता है, किसके थ्रू? उसकी कंटेनिंग वॉल के थ्रू, तो क्या कहलाता है वह Hernia. या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं a condition in which part of organ is displaced and protrudes through the wall of cavity containing it, often involving the intestine at the weak point in the abdomen wall. क्या होता है Hernia? एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके अंदर क्या करते हैं ऑर्गन या तो डिस्प्लेस हो जाता है, ये ऑर्गन क्या करता है या प्रोट्रूज होता है, मतलब क्या होता है एक्सटेंड होता है, किसके थ्रू होता है? एब्डोमेन कैविटी की वॉल के थ्रू। ठीक है, मोस्टली इसमें कौन इन्वॉल्व होता है? मोस्टली क्या इन्वॉल्व होता है? इस इंटेस्टाइन इसके अंदर इन्वॉल्व होती है। और कहाँ पर होता है ये? एब्डोमेन एब्डोमेन वॉल के वीक पॉइंट पर। इसके चांसेस कहाँ पर ज़्यादा होते हैं? एब्डोमेन वॉल के वीक पॉइंट पर इसके होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो Hernia क्या होता है? Hernia is the protrusion of organ and through its containing wall. क्या कहते हैं? किसी भी ऑर्गन का प्रोट्रूजन है किसके थ्रू? उसकी कंटेनिंग वॉल के थ्रू। या फिर कोई भी ऐसी कंडीशन जिसके अंदर क्या करता है या तो कोई ऑर्गन डिस्प्लेस हो जाता है या क्या करता है प्रोट्रूज होता है, वो क्या कंडीशन क्या कहलाती है? Hernia. अब हम देखेंगे कि कौन कौन से एलिमेंट है जिनके कारण Hernia डेवलप होता है। The most important element in the development of a hernia, congenital और muscles weakness, increase of in the intra abdominal pressure. क्या करता है? मसल्स वीकनेस। मसल्स वीकनेस क्या, जब भी कभी हमारी बॉडी के अंदर मसल्स वीक हो जाती है तो अब Hernia होने के चांसेस क्या होते हैं, ज़्यादा हो जाते हैं। ठीक है, increased of the intra abdominal pressure, जब भी हमारी एब्डोमेन कैविटी के अंदर प्रेशर इंक्रीज हो जाता है, ये दो कंडीशन मोस्टली जब भी डेवलप होती है तो Hernia होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे कि टाइप ऑफ Hernia, कि Hernia के टाइप कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट टाइप है इसका Inguinal hernia. Inguinal hernia जो होता है फर्दर दो टाइप का होता है, इनडायरेक्ट Inguinal hernia और second direct inguinal hernia. Second first hernia तो होता है Inguinal hernia, सेकंड क्या होता है femoral hernia, protrude through the femoral ring. इसमें प्रोट्रूजन कहाँ से होता है? फीमोरल रिंग के थ्रू प्रोट्रूजन होता है। ठीक है, थर्ड टाइप होता है hiatal hernia.
फोर्थ टाइप है Umblical Hernia, जो दो टाइप का होता है, कंजेनिटल एंड एक्वायर्ड। फिफ्थ है incisional hernia, occur at the site of previous surgery surgical incision, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से Hernia जो होता है, कौन कौन से Hernia के चांसेस ज़्यादा होते हैं, कौन कौन सा Hernia Hernia मतलब कितने परसेंट चांसेस होते हैं, कितने परसेंट डेवलप होते हैं। Inguinal Hernia, सबसे Hernia के अंदर सबसे ज़्यादा Hernia कौन सा होता है, Inguinal hernia. अस्सी परसेंट जो Hernia का टाइप होता है वो Inguinal Hernia होता है, ठीक है। फिर उसके बाद में हम बात करते हैं इंटेस्टाइनल Hernia टेन परसेंट होता है, Umblical Hernia फोर परसेंट होता है, epigastric hernia less than one percent peoples के अंदर एपिगैस्ट्रिक Hernia होता है, मतलब अगर कोई किसी के अंदर एपिगैस्ट्रिक Hernia होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, ठीक है। फिर femoral hernia five percent chances होते हैं Femoral Hernia होने के। हम अगर हमें पूछा जाए कि Hernia के अंदर कौन सा टाइप जो होता है Hernia का मोस्ट कॉमन होता है तो Inguinal Hernia, और लेस कॉमन पूछा जाए तो एपिगैस्ट्रिक Hernia. अब हम बात करते हैं कि Inguinal Hernia और Femoral Hernia को हम क्या बोलते हैं, ग्रोन Hernia भी बोलते हैं। Inguinal Hernia और femoral hernia are known together are groin hernia because they occur at the groin region. क्या होता है कि Inguinal Hernia और Femoral Hernia जो क्या होता है हमारी बॉडी के ग्रोइन रीजन के अंदर डेवलप होता है, इसीलिए इसे ग्रोइन Hernia भी बोल सकते हैं। अगर हमें कभी पूछे कि ग्रोइन Hernia क्या होता है तो हम बता सकते हैं कि कौन कौन से होते हैं Inguinal Hernia और Femoral Hernia को हम ग्रोइन Hernia भी बोलते हैं। तो हमने क्या डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया Hernia क्या होता है। Hernia is a protrusion of organ through its containing wall, या फिर एक ऐसी कंडीशन जिसमें किसी भी ऑर्गन का क्या होता है प्रोट्रूजन होता है, मतलब क्या करता है कोई भी ऑर्गन जो होता है अपना साइज में इंक्रीज होता है या फिर क्या करता है वो फैल जाता है, ठीक है, किसके थ्रू, कंटेनिंग वॉल। और इसमें कौन सी वॉल मतलब मोस्टली इन्वॉल्व होती है, एब्डोमिनल कैविटी की वॉल जो होती है इसमें मोस्टली इन्वॉल्व होती है, ठीक है। फिर उसके बाद में हमने देखा कि कौन कौन से एलिमेंट है जिसके कारण Hernia डेवलप होता है। Muscles weakness and increase intra abdominal pressure. जब कभी बॉडी मसल्स हमारी कब जो मसल्स जो होती है वीक हो जाती है या फिर हमारी एब्डोमिनल कैविटी का प्रेशर जो होता है इंक्रीज हो जाता है, तो अब Hernia होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। फिर उसके बाद में हमने देखा कि Hernia कौन कौन से टाइप होते हैं। फर्स्ट टाइप देखा हमने Inguinal Hernia. Inguinal Hernia जो होता है फर्दर दो टाइप का होता है, indirect inguinal hernia and direct inguinal hernia. फिर उसके बाद में हमने देखा सेकंड जो होता है Femoral Hernia. Femoral Hernia क्या होता है, इसमें प्रोट्रूजन कहाँ से होता है, protrusion through the femoral ring. फिर हमने देखा थर्ड hiatal Hernia, फिर हमने देखा fourth umbilical hernia and last हमने देखा incisional Hernia. फिर उसके बाद में हम लोगों ने बात करी कि ग्रोन Hernia कौन कौन से हैं, inguinal hernia and femoral hernia को हम ग्रोइन Hernia बोलते हैं। अब हम बात करते हैं डिटेल में Inguinal Hernia क्या होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं inguinal hernia. The intestine push through a weak or tear into the lower abdominal wall. इसमें क्या होता है, इंटेस्टाइन क्या करती है, पुश होती है, मतलब किसका प्रोट्रूजन होता है यहाँ पर, किसका प्रोट्रूजन होता है, इंटेस्टाइन का प्रोट्रूजन होता है through weak and tear point lower abdominal wall. मतलब क्या होता है, एब्डोमिनल वॉल के टीयर या फिर वीक पॉइंट के थ्रू इंटेस्टाइन का क्या होता है, प्रोट्रूजन होता है। Seventy five percent of all abdominal wall hernia, ठीक है, occur twenty five percent more often in man than women. इस ये जो होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब ये मैन में ज़्यादा होता है, वुमेन में कम होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं type of inguinal hernia. Inguinal hernia जो होता है दो टाइप का होता है, इनडायरेक्ट Hernia और डायरेक्ट Hernia. Indirect Hernia क्या होता है? इनडायरेक्ट Hernia क्या होता है? Most common type of hernia, ठीक है। अगर हमें कभी भी पूछा जाए कि Hernia में कौन सा टाइप जो होता है मोस्ट कॉमन होता है, तो हम बोलते हैं Inguinal hernia. फिर हमें ये पूछा जाए कि Inguinal hernia में भी कौन सा टाइप जो है मोस्ट कॉमन होता है, तो इनडायरेक्ट Inguinal hernia जो होता है मोस्ट कॉमन होता है, ठीक है। इनडायरेक्ट Hernia क्या होता है? Most common type of hernia protrudes at the deep inguinal ring, ये मैं आपको आगे समझाऊंगी डायग्राम में, और lateral to the inferior epigastric artery. Indirect hernia क्या होता है? मोस्ट कॉमन टाइप होता है Hernia का, ठीक है। Protrudes at the deep inguinal ring, इसमें जो प्रोट्रूजन होता है इंटेस्टाइन का कहाँ से होता है? डीप इंग्विनल रिंग के थ्रू प्रोट्रूजन होता है, ठीक है, और ये इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के लेटरल होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं direct hernia, protrudes medial to the inferior epigastric artery. Indirect hernia में हमने बात करी कि इसमें क्या होता है, प्रोट्रूजन कहाँ से होता है? डीप इंग्विनल रिंग में होता है, ठीक है। और डायरेक्ट Inguinal hernia में क्या होता है? Protrusion medial to the inferior epigastric artery. और इसके अंदर क्या होता है, इनडायरेक्ट Hernia के अंदर क्या होता है, लेटरल होता है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के, और डायरेक्ट Hernia के अंदर क्या होता है, मीडियल होता है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के। It pass through a weak point in the fascia of abdominal wall, ठीक है। तो हम लोगों ने बात करी इनडायरेक्ट Hernia क्या होता है, एंड इनडायरेक्ट Hernia में प्रोट्रूजन कहाँ से होता है? डीप इंग्विनल रिंग से होता है। और डायरेक्ट डायरेक्ट Hernia में प्रोट्रूजन कहाँ से होता है? इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के मिडल साइड से, ठीक है। और इनडायरेक्ट Hernia में क्या होता है? इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक साइड के आर्टरी के लेटरल साइड में होता है। अब मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाती हूँ कि इनडायरेक्ट Hernia क्या होता है और डायरेक्ट Hernia क्या होता है। इनडायरेक्ट Hernia में हमने बात करी protrude at the deep inguinal ring. जैसे हम लोग देखेंगे ये कौन से स्ट्रक्चर है, ये तो हो गई हमारी, जैसे ये क्या हो गई हमारी इंटेस्टाइन हो गई, ठीक है। उसके बाद में ये जो स्ट्रक्चर है ये हो गई हमारी डीप इंग्विनल रिंग, ये हो गई स्पर्मेटिड कॉर्ड, और ये हमारी गोल स्ट्रक्चर है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, ठीक है, ये इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। इसमें क्या होता है इंटेस्ट, और ये क्या हमारी एब्डोमिनल वॉल, ठीक है। अब हम लोगों ने बात करी इसमें क्या होता है, protrude at the deep inguinal ring. Intestine जी ये हमारी इंटेस्टाइन है और ये क्या है, डीप इंग्विनल रिंग। इसमें प्रोट्रूजन कहाँ से होता है, प्रोट्रूजन कहाँ से होता है, डीप इंग्विनल रिंग से प्रोट्रूजन होता है। ये डीप इंग्विनल, ये प्रोट्रूजन हो रहा है इन, उसका इंटेस्टाइन का, ठीक है।
प्रोट्रूजन हो गया, ठीक है। और ये क्या है, ये एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। ये क्या है, lateral, lateral to the inferior epigastric artery. तो इसमें प्रोट्रूजन, इंटेस्टाइन का प्रोट्रूजन कहाँ से होता है, डीप इंग्विनल रिंग से होता है, जो इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के लेटरल साइड में प्रेजेंट होती है, ठीक है। हमें सिर्फ इतना याद रखना है, इनडायरेक्ट Hernia में क्या होता है, इनडायरेक्ट Hernia में इंटेस्टाइन का जो प्रोट्रूजन होता है वह डीप इंग्विनल रिंग से होता है और जो इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के लेटरल साइड में होती है। अब हम बात करते हैं डायरेक्ट Hernia. डायरेक्ट Hernia में क्या हम लोग बात करते हैं, ये हमारी इंटेस्टाइन हो गई और ये क्या हो रहा है, प्रोट्रूजन। ये प्रोट्रूजन कहाँ, और ये हमारी डीप इंग्विनल रिंग। इसमें प्रोट्रूजन डीप इंग्विनल से रिंग से नहीं होता है, इसमें प्रोट्रूजन इसमें प्रोट्रूजन जो होता है नॉर्मली होता है, मतलब वॉल के थ्रू ही होता है, एब्डोमेन कैविटी की वॉल के थ्रू ही होता है, जो इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के मीडियल होता है, ठीक है। और इसमें कहाँ है, इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के लेटरल साइड में होता है, ठीक है। तो समझ में आया Inguinal hernia क्या होता है। इंटेस्टाइन क्या करती है, पुश होती है through the weak and tear into the lower abdominal wall के अंदर, ठीक है। और टाइप ऑफ Hernia की क्या होता है, इनडायरेक्ट Hernia होता है, डायरेक्ट Hernia होता है। इनडायरेक्ट Hernia में प्रोट्रूजन कहाँ से होता है, डीप इंग्विनल रिंग से होता है, और डायरेक्ट Hernia के अंदर कहाँ से होता है, इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी के मीडियल साइड से इसका प्रोट्रूजन होता है। अब हम देखेंगे Femoral hernia क्या होता है, ठीक है। When the abdominal viscera and omentum passes through a femoral ring and into the peritoneum space of femoral canal। क्या होता है, जब abdominal viscera और omentum passes through femoral ring, क्या होता है, जब भी हमारी बॉडी का abdominal viscera या omentum जो होता है पास होता है, किसके थ्रू पास होता है, femoral ring के थ्रू पास होता है, और कहाँ पर जाता है, peritoneum space of femoral canal. हमारी femoral canal की जो peritoneum space के अंदर जाता है, तब भी तब कब जब तब femoral hernia develop होता है, ठीक है। Located under inguinal ligament in the femoral triangle zone. ये कहाँ पर लोकेटेड होता है, इंग्विनल लिगामेंट के फीमोरल ट्रायंगल जोन के अंदर लोकेटेड होता है। तो Femoral hernia क्या होता है, when the abdominal viscera and omentum, जब भी हमारा एब्डोमिनल विसरा एंड ओमेंटम कहाँ पर जाता है, पेरिटोनियम स्पेस, फीमोरल कैनाल के पेरिटोनियम स्पेस के अंदर जाता है, किसके थ्रू जाता है, फीमोरल रिंग के थ्रू जाता है, तब ये Hernia डेवलप होता है, ठीक है। और क्या होता है, four time more common in women, womens में इसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। Inguinal hernia के चांसेस मैन में ज़्यादा होते हैं, जबकि Femoral hernia के होने के चांसेस फीमेल के अंदर ज़्यादा होते हैं। ये देखिए, ये ये स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर है इंग्विनल लिगामेंट, ठीक है, और ये फीमोरल ट्रायंगल जोन बन गया, ठीक है। और फिर उसके बाद हम बात करते हैं acquired type of hernia. Femoral hernia जो है एक्वायर्ड टाइप ऑफ Hernia है, wide pelvis in female. Females में क्यों होता है, क्योंकि उनका पेल्विस रीजन जो होता है वाइल्ड होता है, ठीक है। Common in obese and pregnant women, ये किन के अंदर, मतलब mostly pregnant women and healthy women के अंदर ये कॉमन होता है।
अब हम बात करते हैं हाइटल Hernia. पहले हम लोगों ने बात करा Inguinal hernia, फिर उसके बाद में हम लोगों ने बात करी Femoral hernia. अब हम लोग बात करते हैं हाइटल Hernia क्या होता है। Part of stomach protrudes up diaphragm into chest. क्या होता है, स्टमक का पार्ट, जो स्टमक का पार्ट क्या होता है, प्रोट्रूज होता है अप डायफ्राम, डायफ्राम के ऊपर प्रोट्रूज होता है। कौन से रीजन में, चेस्ट रीजन में प्रोट्रूज होता है। इसमें क्या होता है, स्टमक का प्रोट्रूजन होता है कहाँ पर, चेस्ट रीजन के अंदर। वो Hernia क्या कहलाता है, हाइटल Hernia. अब हाइटल Hernia जो होता है दो टाइप का होता है, sliding hiatal hernia and rolling hiatal hernia, ठीक है। और जो स्लाइडिंग हाइटल Hernia जो होता है यूजुअली असिम्टोमेटिक होता है। अब हम बात करते हैं rolling hiatal hernia. Most of the stomach roll into the thorax. मतलब क्या होता है, स्टमक का जो मोस्टली पार्ट होता है स्टमक का प्रोट्रूज हो जाता है थोरेक्स रीजन के अंदर, ठीक है। और स्टमक में अंडरगोज ट्विस्ट, तो स्टमक किसके अंदर चला जाता है, ट्विस्ट हो जाता है। स्टमक जो होता है ट्विस्ट हो जाता है थोरेक्स रीजन के अंदर, ठीक है। हाइटल Hernia क्या होता है, पार्ट ऑफ स्टमक, मतलब क्या होता है, part of stomach protrudes up into the diaphragm. मतलब क्या होता है, हमारे स्टमक का जो पार्ट होता है वो कहाँ पर प्रोट्रूज हो जाता है, चेस्ट रीजन के अंदर, ठीक है। ये अब जो हाइटल Hernia होता है दो प्रकार का होता है, sliding hiatal hernia and rolling hiatal hernia. Rolling hiatal hernia में क्या होता है, most of the stomach roll into the thorax and stomach में ऑल्सो अंडरगोज ट्विस्ट। स्टमक जो होता है ट्विस्ट हो जाता है और स्टमक का जो मतलब मोस्टली पार्ट होता है वो कहाँ पर, थोरेक्स रीजन में चला जाता है, ठीक है। अब हम आइए इसको डायग्राम के थ्रू समझते हैं। नॉर्मल हमारा बात करते हैं, ये हमारा स्टमक हो गया और ये हमारा डायफ्राम हो गया, ये हमारा इसोफेगस हो गया। नॉर्मली क्या होता है, ऐसी स्ट्रक्चर होती है, बट क्या होता है, स्लाइडिंग हाइटल Hernia जो होती है स्टार्टिंग होती है हाइटल Hernia की। तो यहाँ पर क्या होता है, स्टमक जो मतलब स्टमक का जो रीजन, स्टमक का जो पार्ट होता है धीरे धीरे यहाँ पर क्या करने लग जाता है, मतलब रोल होने लग जाता है, या फिर क्या होता है वहाँ पर प्रोड्यूस होने लग जाता है। ये देखिए यहाँ पर ये स्लाइडिंग हाइटल Hernia, और इसमें क्या होता है मोस्टली जो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारा स्टमक का जो मोस्टली रीजन होता है कहाँ पर चला जाता है, थोरेक्स रीजन के अंदर चला जाता है। स्लाइडिंग हाइटल Hernia क्या होता है, स्टार्टिंग होती है हाइटल Hernia की। तो इसमें क्या होता है, सिर्फ थोड़ा पार्ट या फिर हम बोल सकते हैं कम अमाउंट के अंदर जो होता है प्रोड्यूस होता है, प्रोड्यूजन होता है स्टमक का। बट जो रोलिंग हाइटल Hernia होता है उसके अंदर जो क्या है ना, स्टमक का प्रोट्रूजन जो होता है बहुत ज़्यादा हो जाता है। मोस्टली स्टमक जो होता है वह रोल हो जाता है एंड ट्विस्ट हो जाता है कहाँ पर, चेस्ट रीजन के अंदर, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं थोरेक्स रीजन के अंदर। तो ये ऐसे यहाँ पर, ठीक है। अब हम बात करते हैं Umblical hernia क्या होता है। Umbilical hernia occur when intestine fat or fluid pass through a weak spot in belly. The this cause bulge near the belly bottom. Umbilical hernia क्या होता है, when intestine fat and fluid, जब भी हमारा इंटेस्टाइन फैट और फ्लूइड कहाँ पर होता है, पुश होता है through a weak spot in belly, belly के वीक पार्ट से कहाँ पर, बेली के अंदर वीक स्पॉट से क्या होता है वहाँ पर इकट्ठा हो जाता है या फिर प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है।
It cause bulge near the belly button. ये क्या करता है, एक बल्ग को क्रिएट करता है हमारे बेली बॉटम के पास में, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग बात करते हैं Umblical hernia के दो टाइप होते हैं, कंजेनाइटल एंड एक्वायर्ड। कंजेनाइटल क्या होता है, अपेयर इन इन्फेंट्स, मतलब क्या होता है, हमें बच्चे के अंदर, बच्चों के अंदर ही दिख जाता है, ठीक है। मतलब कंजेनाइटल मतलब प्रेजेंट एट the birth, मतलब जन्म से ही प्रेजेंट होता है, ठीक है। Acquired hernia increase in intra abdominal pressure, ये कैसे डेवलप होता है, हमारी एब्डोमिनल कैविटी का प्रेशर इंक्रीज होने के कारण ये डेवलप होता है। और एक्वायर्ड का मतलब ही होता है आफ्टर बर्थ, ठीक है ना। तो ये हम अब आफ्टर बर्थ हमको मिलता है, किस कारण से मिलता है, हमारी एब्डोमिनल एब्डोमिनल रीजन के अंदर प्रेशर को इंक्रीज प्रेशर इंक्रीज होने के कारण। Common seen in obese and pregnant women, जैसे कि हम लोगों ने बात करी हेल्दी या फिर हेल्दी वुमेन्स के अंदर या फिर प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर ये कॉमन होता है। अब हम बात करते हैं epigastric hernia. Occur when fat push through a weak part of belly wall. क्या होता है, इंटेस्टाइन मतलब क्या होता है, फैट जो होता है पुश होता है किसके through, weak push through push through weak part of belly wall, belly wall की वीक पार्ट के थ्रू क्या करता है, पुश होता है। Occur in the medial of belly bottom, belly bottom के मीडियल साइड में होता है, ठीक है ना। Occur when fat push through a weak part of belly wall in it occur in the medial of the belly bottom. ये कहाँ पर होता है, बेली बॉटम के मीडियल साइज में होता है, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग बात करेंगे incisional hernia. Result from inadequate healing of the incision, मतलब क्या होता है कि हमारी जो सर्जरी, अगर हमारी कोई पुरानी सर्जरी हुई हुई होती है उसकी क्या होती है, प्रॉपर हीलिंग नहीं होती है, तो उसके कारण भी ये डेवलप हो जाता है। तो हम लोगों ने क्या देखा, Hernia क्या होता है, कौन कौन से एलिमेंट है जिसके कारण Hernia डेवलप होता है। उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि Hernia के टाइप कौन कौन से होते हैं, तो हमने देखा Inguinal hernia, फिर उसके बाद में हमने देखा टाइप ऑफ Inguinal hernia, फिर उसके बाद में हम लोगों ने पढ़ा Femoral hernia क्या होता है, थर्ड हमने देखा hiatal hernia, फोर्थ हमने देखा Umblical hernia, फिफ्थ हमने देखा Epigestric hernia, सिक्स्थ हमने देखा incisional hernia, ठीक है। अब हम देखते हैं कि Hernia के Risk factor क्या क्या होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है ओबेसिटी, सेकंड है constipation, heavy weight lifting, congenital defect, chronic cough, damage from injury and surgery, muscles weakness, smoking and pregnancy. In condition के अंदर क्या होता है, Hernia के डेवलप होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना। तो इन कंडीशन में हमें थोड़ा संभल के रहना चाहिए। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं Etiology और कॉज क्या क्या होते हैं, ठीक है। फर्स्ट है any condition that is increase pressure on abdominal wall. ऐसी कोई भी कंडीशन जो क्या करती है, हमारी एब्डोमिनल कैविटी का प्रेशर इंक्रीज करती है, उसके कारण क्या होता है, Hernia डेवलप हो सकता है। कोई भी कंडीशन, ओबेसिटी, मोटापा, हैवी लिफ्टिंग, स्नीजिंग, प्रेगनेंसी, ठीक है। सेकंड क्या है, फैमिली हिस्ट्री। तो हम लोगों ने क्या बात करी कि Etiology और मतलब कि Hernia कब डेवलप हो सकता है, जब ऐसी कोई सी भी कंडीशन जिसके अंदर क्या होता है, हमारी एब्डोमिनल कैविटी के अंदर प्रेशर इंक्रीज होता है, तो उस कंडीशन में Hernia डेवलप हो सकता है। और फैमिली हिस्ट्री, ठीक है। अब हम बात करते हैं साइंस एंड सिम्पटम। क्या होता है, नोजिया होती है, वॉमिटिंग होता है, सीवियर एंड सडन पेन होता है और कॉन्स्टिपेशन इसके साइन और सिम्टम होते हैं Hernia के, ठीक है। और अब हम बात करते हैं कॉम्प्लिकेशन। कॉम्प्लिकेशन जो होती है, इस्चीमिया होता है, नेक्रोसिस होता है, वुडन इन्फेक्शन होता है, ठीक है। I hope आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। And thank you.